Hello दोस्तों, कैसे आप सभी लोग। दोस्तों आज का वीडियो कुछ अलग टॉपिक पर होने वाला है। मतलब यार Most popular electric scooter जो कि 2023 में देखने को मिलने वाले है, जिसके लिए यार कब से यहाँ पर जो काफी सारे फ्रेंड्स इंतजार कर रहे हैं। तो अगर आप प्लानिंग कर रहे हो कोई 2023 में Electric Scooter लेने का, तो एक बार इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना, क्योंकि गाइस यार वीडियो भी ऐसा होने वाला है, सबसे खतरनाक Electric Scooter के बारे में बात करने वाले जो 2023 में देखने को मिलने वाले हैं। तो without any waste time let's start this video. Number five पर गाइस देखने को मिल जाता है, जो कि यार इंडियन मार्केट में अभी तक जो है सबसे अच्छे बिल्ड क्वालिटी में Electric Scooter में ब्रांड आता है बजाज। जी हाँ गाइस, बजाज का जो upgrade model Bajaj Chetak pro, जो कि यार कुछ दिन पहले इन्होंने जो इवेंट में बताया था कि इनका जो प्रो मॉडल आने वाला है, मतलब अपग्रेड वाला मॉडल आने वाला, जिसमें आपको स्क्रीन जो है अपग्रेड होने वाली है, रेंज आपको अपग्रेड होने वाली है, डेढ़ सौ किलोमीटर तक रेंज देखने को मिलने वाली है। लुक में अभी तक इन्होंने कुछ यहाँ पर बताया नहीं कि यार लुक में क्या चेंज होने वाला है, बट रेंज यहाँ पर जो कंफर्म है एंड फीचर्स जो आपको यहाँ पर जो है चेतक से बेस्ट आपको जो चेतक प्रो में देखने को मिलने वाले हैं। स्पीड की बात करें तो 85 टू 90 के एमपीएच का स्पीड देखने को मिलने वाला है। रिमूवेबल बैटरी पैक होगा या नहीं होगा ये कंफर्म नहीं है, बट अभी जो है जैसे कि हीरो मोटोकॉर्प ने जो विडा Electric Scooter में रिमूवेबल बैटरी पैक प्रोवाइड किया है, तो काफी कस्टमर की रिक्वायरमेंट है, बट देखते यार आगे प्लान इवेंट में कुछ यहाँ पर अपडेट के थ्रू देखने को मिलता है नहीं मिलता, बट 70 टू 80% चांसेस है कि रिमूवेबल बैटरी पैक जो है ये दे सकती है। तो डिस्प्ले वगैरह जो बहुत ही बड़ा सेवन इंच का डिस्प्ले देखने को मिलेगा एंड टाइम टू टाइम आपको इसमें जो है अपडेट भी देखने को मिलने वाले है। बात करते हैं इस Electric Scooter के लॉन्च के बारे में, कब तक ये लॉन्च देखने को मिल सकता है और प्राइसिंग के बारे में। गाइस प्राइसिंग की बात करें तो प्राइस यहाँ पर जो अभी फिलहाल के लिए जो Chetak electric scooter Indian market में अवेलेबल है, तो उस मॉडल से ज्यादा आपको जो है थर्टी या थर्टी फाइव थाउजेंड तक आपको जो है इस Electric Scooter की प्राइस ज्यादा हो सकती है। लॉन्च की बात करें तो 2023 में इन्होंने बोला कि लॉन्च करेंगे कब, तो कुछ महीने के बाद आपको यहाँ पर जो इसमें इवेंट वगैरह और भी कई सारे अपडेट आपको जो रेगुलरली बजाज की तरफ से देखने को मिलने वाले हैं। तो गाइस उसके बाद नेक्स्ट नंबर फोर पर आ जाता है गाइस होंडा की तरफ से फर्स्ट Electric Scooter. जी हाँ गाइस, होंडा की तरफ से यहाँ पर जो Electric Scooter 2023 में एक ना एक देखने को मिलने वाला है और काफी चर्चा चल रही है कि एक्टिवा बेस्ड Electric Scooter होने वाला है। लुक वाइज अगर हम बात करें गाइस तो इंडियन मार्केट में पेट्रोल स्कूटर में यहाँ पर जो है एक्टिवा का लुक काफी Electric Scooter को जो है पीछे छोड़ देता है। तो कंपनी का गाइस फोकस यही होने वाला है कि एक्टिवा बेस्ड Electric Scooter देखने को मिलेगी। और गाइस ऑलरेडी दो लाख किलोमीटर तक इन्होंने टेस्टिंग वगैरह की है, अभी तक फिलहाल इनका लुक फाइनल नहीं हुआ है, बट जो बैटरी मोटर वगैरह और जो भी कुछ कंपोनेंट इस Electric Scooter में यूज होने वाले हैं उसमें यहाँ पर जो चेकअप वगैरह टेस्टिंग वगैरह अभी भी चालू है। और हाँ दोस्तों, होंडा के Electric Scooter में आपको रिमूवेबल बैटरी पैक देखने को मिलने वाला है, जो कि यार काफी सारे कंट्रीज में होंडा प्रोवाइड करता है। जैसे कि जापान में यहाँ पर जो ऑलरेडी काफी अच्छा रिस्पॉन्स यहाँ पर होंडा को देखने को मिल रहा है। बात करें हम रेंज की तो 100 किलोमीटर से लेकर 120 किलोमीटर तक आपको रेंज देखने को मिल जाएगा। स्पीड की बात करें तो 80 टू 90 के एमपीएच का स्पीड आपको जो टॉप स्पीड देखने को मिलने वाला है। और फीचर्स की बात करें तो गाइस न्यू जनरेशन के सारे फीचर्स जो आपको इस Electric Scooter में देखने को मिलने वाला है, जैसे कि हीरो की विडा Electric Scooter में आए वैसे कुछ आपको फीचर्स जो है इस होंडा की एक्टिवा Electric Scooter में देखने को मिल सकते हैं। और लॉन्च की बात करें तो 2023 के मिड तक आपको ये Electric Scooter देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर जो एक या दो मॉडल तो आपको 100% 2023 में आपको जो है होंडा की तरफ से देखने को मिलने वाले हैं। गाइज उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट Electric Scooter के बारे में। गाइज इस ब्रांड ने यहाँ पर जो जब से Electric Scooter Launch की है उस टाइम से गाइज अभी तक जो है एल एफ पी बैटरी में काम कर रही है, मतलब काफी अच्छा रिस्पॉन्स कस्टमर की तरफ से मिल रहा है। सेफ्टी बैटरी यहाँ पर जो है Electric Scooter ब्रांड जो है प्रोवाइड कर रहा है अपने कस्टमर को। जी हाँ गाइज, मैं बात कर रहा हूँ टीवीएस आई क्यूब की। टीवीएस आई क्यूब का एस टी मॉडल जो कि लॉन्च हो चुका है, बट इसकी प्राइसिंग रिवील नहीं हुई है और डिलीवरी भी इसकी जो है 2023 के स्टार्टिंग में आपको देखने को मिल जाएगी। इसकी रेंज की बात करें तो टीवीएस आई क्यूब एस टी में 145 किलोमीटर की सिंगल चार्ज में आपको रेंज देखने को मिल जाती है। स्पीड की बात करें तो 82 के एम पी एच का टॉप स्पीड देखने को मिल जाता है। और गाइज मेनली सेफ्टी पर काफी फोकस है यहाँ पर जो टीवीएस क्या पहले से ही रहा है, तो टीवीएस आई क्यूब के सारे वर्जन में आपको जो है सेफ्टी भी मिलने वाली है। और फीचर्स की बात करें तो डिस्प्ले वगैरह भी आपको देखने को मिल जाता है और भी कई सारे फीचर्स जो है टीवीएस आई क्यूब एस टी में देखने को मिल जाते हैं। और टीवीएस आई क्यूब एस टी में आपको 3 साल की वारंटी या 50,000 किलोमीटर तक की वारंटी देखने को मिल जाती है। बात करते हैं मेनली प्राइसिंग के बारे में। गाइस प्राइस अभी तक अनाउंसमेंट नहीं हुई है, बट गाइस एक्सपेक्टिंग प्राइस के बारे में बात करें तो 1,30,000 में आपको ये देखने को मिल सकती है। तो गाइस उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट दो नंबर वाले Electric Scooter के बारे में। गाइस वो आता है Revot की तरफ से nx100। जी हाँ गाइस, ये एक बहुत ही न्यूली स्टार्टअप कंपनी है, बट गाइस इस Electric Scooter में काफी यूनिक फीचर्स जो कि किसी भी ब्रांड जो है किसी भी Electric Scooter में इतने फीचर्स देखने को नहीं मिलते। जैसे कि यार ऑलरेडी मैंने इस पर वीडियो भी बना दिया, अगर आपको पता नहीं तो उस वीडियो को चेकआउट कर सकते हो। सबसे पहले इस Electric Scooter में रेंज सबसे ज्यादा मिल जाती है, 280 किलोमीटर की रेंज आपको यहाँ पर जो सिंगल चार्ज में देखने को मिल जाता है। One fix and two removable battery pack देखने को मिल जाता है। फास्ट चार्जिंग आपको देखने को मिल जाती है। और Revot nx100 में गाइज एल एफ पी बैटरी यूज की है, क्योंकि यार न्यू गवर्नमेंट के गाइडलाइंस के हिसाब से इन्होंने काम करना चालू कर दिया है। काफी अपडेट भी यहाँ पर जो टाइम टू टाइम देखने को मिल रहे हैं। और इस Electric Scooter का लुक भी काफी यूनिक लुक होने वाला है। सबसे अच्छी तो मेरे को फीचर्स वगैरह लगी है। और लॉन्च की बात करें तो 2023 के मिड तक आपको जो है ये Electric Scooter देखने को मिल सकती है। बात करते हैं मेनली प्राइसिंग के बारे में। गाइस प्राइस यहाँ पर जो है सबसे ज्यादा तो इस Electric Scooter का नहीं होने वाला है, क्योंकि यार न्यू स्टार्टअप कंपनी है, न्यू ब्रांड है, तो यार सबसे ज्यादा तो प्राइस इसकी कम ही रहेगी। एक्सपेक्टिंग प्राइस की बात करें तो 1,30,000 तक इसका जो एक्स शोरूम प्राइस देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों सबसे पहले तो यहाँ पर काफी इंतजार होगा कि यार नंबर 1 पर कौन सी ब्रांड आती है। और 2023 में सबसे पहले यहाँ पर जो Most popular electric scooter होने वाली गाइस simple one. जी हाँ गाइस, जिसको यहाँ पर मैंने भी बुक किया है और काफी सारे फ्रेंड्स इस Electric Scooter के लिए वेट कर रहे हैं कि यार कब यहाँ पर जो है फाइनलाइज डिलीवरी करने वाली है। इस Electric Scooter ने गाइस टेस्ट राइड वगैरह ऑलरेडी सभी कस्टमर को दे दिया है। रेंज की बात करें तो इसकी रेंज जो है अलग अलग मॉडल आपको देखने को मिल जाएगी। पहले की प्राइस की बात करें तो one lakh ten thousand rupees first वाले मॉडल की दी गई, जिसकी रेंज दो सौ किलोमीटर सिंगल चार्ज में देखने को मिल जाती है। और जो ऊपर वाला मॉडल है वो अराउंडली वो डेढ़ लाख तक आपको जो एक शोरूम जाता है, जिसमें रेंज गाइस आपको जो है 300 किलोमीटर तक की रेंज देखने को मिल जाती है। और टॉप स्पीड की बात करें तो आपको जो top speed simple one electric scooter में 105 के एमपीएच का मिल जाता है, zero to forty two point nine second में ज़ीरो टू फोर्टी जाती है। और गाइज़ न्यू गवर्नमेंट गाइडलाइंस के हिसाब से इन्होंने काफ़ी काम किया है simple one electric scooter में, और उसके हिसाब से यहाँ पर जो अपने Electric Scooter जो डेवलप कर रही है, इसलिए थोड़ा सा टाइम लगा है। मार्च 2023 में आपको यहाँ पर जो डिलीवरी इसकी स्टार्ट होने वाली simple one electric scooter की। तो दोस्तों ये थे कुछ पाँच Electric Scooter जो 2023 में मोस्ट पॉपुलर और सबसे यहाँ पर जो काफ़ी सारे फ्रेंड्स जो है इस Electric Scooter के लिए वेट कर रहे हैं। तो गाइस अगर आप प्लानिंग कर रहे हो कोई Electric Scooter लेने का तो इन पाँच में से आप कोई ब्रांड देख सकते हो। आपको कौन सा अच्छा लगा कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर से ज़रूर बताइए। और गाइस ऐसे इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की न्यूज़ अपडेट रिव्यूज के लिए चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिए। काफ़ी सारे फ्रेंड गाइस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते गाइस, इस चैनल पर आपको क्वांटिटी कम मिलेगी बट क्वालिटी कंटेंट देखने।